Vivo Y thirty shortcut center setting. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि वीवो के फ़ोन पे आप जो है Shortcut Center Setting कर कैसे सकते हैं, ठीक है। तो शॉर्टकट के रिगार्डिंग पर दोस्तों बहुत सारे सेटिंग्स है, तो आज की इस वीडियो पर दोस्तों मैं आपको जितने भी सेटिंग्स है वो कवर अप करके बताऊंगा शॉर्टकट सेंटर के अंदर पे। तो क्या-क्या शॉर्टकट मिल जाते हैं तो बस हम वही देखेंगे, ठीक है। यहाँ पर कोई एक्स्ट्रा सेटिंग मैं आपको शो करके नहीं बताऊंगा, बस शॉर्टकट के जो सेटिंग्स है उसी को हम फोकस करेंगे और उसी के थ्रू हम चलेंगे। तो यदि आपको भी जानना है वीडियो के साथ बने रहिए। वीडियो के साथ बने रहने के साथ ही साथ दोस्तों आप जाके चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। और दोस्तों यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो उसके लिए हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे रखा है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो यहाँ पर शुरू करते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों हमें यहाँ पर करना क्या होगा, ठीक है। इसके लिए दोस्तों आइए मैं आपको बता देता हूँ। जाना है मोबाइल के सेटिंग पर, उसके बाद इस तरह का इंटरफेस मिल जाएगा। स्क्रॉल डाउन कर ले। स्क्रॉल डाउन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा आपका शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी सेंटर, उसमें क्लिक कर लेना है। उसमें क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको दिख जाएगा शॉर्टकट सेटिंग। तो शॉर्टकट सेटिंग में इतने आते हैं, तो ऊपर में आपको दिखाई दे रहा होगा शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी यहाँ पर बता रहा है, ठीक है। तो एक्सेसिबिलिटी सेटिंग दोस्तों हम यहाँ पर नहीं देखेंगे। तो ये है दोस्तों एक्सेसिबिलिटी सेटिंग, ये है शॉर्टकट सेटिंग, ठीक है। तो इसका अलग-अलग पार्ट आपको मिल जाते हैं। तो शॉर्टकट मोड दोस्तों बस इतना तक ही है, ठीक है। और ये जो है दोस्तों एक्सेसिबिलिटी सेटिंग है, तो हम उसमें नहीं जाएंगे। तो बस दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मिल जाते हैं आपको स्मार्ट मोशन। स्मार्ट मोशन पे होता क्या क्या है, स्मार्ट वेक का ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, कैसे आपको जो है यहाँ पर मोबाइल को वेक करना है, ठीक है। स्लाइड अप टू अनलॉक, तो बहुत सारे फीचर्स आपको यहाँ पर दिया हुआ है जो कि दोस्तों आपको नॉर्मल फ़ोन पे देखने को नहीं मिलेगा बिल्कुल भी। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको मिल जाते हैं स्लाइड अपवर्ड टू अनलॉक, ठीक है। जब आप मोबाइल को अपवर्ड की तरफ जो है, अ, स्लाइड करते हैं तो आपका फ़ोन अनलॉक हो जाएगा। उसके बाद slide downward to take a photo, तो ये सेटिंग आपको मिल जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं downward to take a photo, तो डायरेक्टली आप फ़ोटो को जो है क्लिक करने के लिए आपको स्लाइड डाउनवर्ड करना है। उसके बाद draw C to launch dialer, draw M to play music, side horizontal to change music, ठीक है। तो ये सब दोस्तों सेटिंग मिल जाए। जब आप म्यूजिक को प्ले करते हैं तो side horizontal, horizontally to change music बता रहे, तो आपको बस स्क्रीन पे स्लाइड कर देना है, ठीक है। आपका मोबाइल यहाँ पर स्क्रीन ऑफ है क्या है, ठीक है। आप डायरेक्टली स्लाइड कर दीजिए मोबाइल पे तो म्यूज़िक चेंज हो जाएगा। तो ड्रॉ एम ड्रॉ सी का मतलब क्या है, आप जब भी लॉक स्क्रीन पर रहते हैं आपका पासवर्ड यहाँ पर नहीं होना चाहिए, वरना आप पासवर्ड में स्टक हो जाओगे, ठीक है। तो पासवर्ड वगैरह पूरा रिमूव करके देखिए आप इस सेटिंग को यूज़ करना चाहते हैं तो पासवर्ड रिमूव कर लिया, चलिए। तो उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे आके क्या करना है, draw C to launch dialer बता रहे हैं। तो जब भी आप लॉक स्क्रीन पर रहोगे तो आप सिंपली मोबाइल के ऊपर में सी टाइप कर दीजिए तो आपको ले जाएगा डायलर के अंदर पे, ठीक है। तो ये होते हैं। उसके बाद ड्रॉ एम पे म्यूजिक, ड्रॉ ई पे लॉन्च ब्राउजर, ड्रॉ डब्ल्यू पे लॉन्च व्हाट्सएप और ड्रॉ एफ पर लॉन्च Facebook, ठीक है। उसके बाद ड्रॉ एट रेट पे टू लॉन्च ईमेल। तो ये सब आप वहाँ से इनेबल डिसेबल कर सकते हैं। उसके बाद मिल जाते हैं आपको एयर ऑपरेशंस। तो एयर ऑपरेशन पे दोस्तों क्या क्या है आइए देखते हैं। ब्लैक स्क्रीन ग्लेंस यहाँ पर क्या है, तो when the phone is laid flat and the screen is black you can check the status of phone by waving palm across the top, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों क्या बता रहे हैं, जब आपका फ़ोन लॉक पे रहेगा ब्लैक पे स्क्रीन, ठीक है, तो आप दोस्तों सिंपली इस तरीके से वेव कर देना है, ठीक है, स्क्रीन के ऊपर में, तो आपको दोस्तों दिख जाएगा उसका लाइट, ठीक है। उसके बाद आपको मिल जाते हैं एयर अनलॉक, इसमें भी सेम है, जब आपका स्क्रीन ऑफ पे रहेगा आप इस तरीके से पाम को जो है वेव करेगा तो आपका स्क्रीन अनलॉक हो जाएगा, ठीक है, वेव टू अनलॉक तो ये है। उसके बाद आ जाते हैं यहाँ पे स्मार्ट टर्न ऑफ स्क्रीन। तो स्क्रीन को आप कैसे ऑफ करना चाहते हैं, रेस टू वेकअप, ठीक है। रेस टू वेकअप में क्या होता है, जब आप फ़ोन को होल्ड करते हैं, फ़ोन आपके हाथ में, तो आपका फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिकली वेकअप हो जाते हैं, ठीक है। अनलॉक नहीं होगा, सिर्फ आपका लाइट जल जाएगा। उसके बाद डबल क्लिक टू लाइट, ठीक है, डबल टैप करने से आपका लाइट जो है वो आ जाएगा। स्मार्ट की ब्राइट, तो ये सेटिंग आपको मिल जाती है। स्मार्ट की ब्राइट का जो मतलब है दोस्तों, यहाँ पर आपका जो ब्राइटनेस है तो उसी का ये सेटिंग है। उसके बाद दोस्तों आपको मिल जाते हैं यहाँ पे double tap to turn off the screen, ठीक है, तो डबल टैप करते ही आपका स्क्रीन ऑफ हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों स्मार्ट कॉल का फीचर भी मिल जाते हैं, जैसे कि स्मार्ट कॉल आपको यहाँ से कैसे करना है, ठीक है। मैंने इसका रिगार्डिंग पर भी पूरा वीडियो बना रखा है, आप देख सकते हैं जाके पूरा डिटेल से। स्मार्ट कॉल पे क्या क्या होता है ये देखते हैं सिंपल तरीके से, ठीक है। स्मार्ट कॉल ऑन ऑफ आप यहाँ से कर सकते हैं, यहाँ से। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर डिफ़ॉल्ट डायलिंग कार्ड आप सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि जियो सिम या फिर जो भी आपका सिम है आप वहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आ जाता है आपका स्मार्ट आंसर। स्मार्ट आंसर पे होता क्या है चलिए देखते हैं। तो इसके ऊपर में आपको सिंपली टैप कर लेना है। इसमें टैप करने के बाद आपको बता देगा पिक द फ़ोन, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों इसको हम नहीं पढ़ेंगे, मैं डायरेक्टली आपको बता देता हूँ। जब आप फ़ोन को जो है अपने एयर के पास यहाँ पे लेके जाएगा, जब भी आपको कोई कॉल आते हैं तो डायरेक्टली वो पिक हो जाएगा, ठीक है। आपको कोई बटन जैसा क्लिक करने की ज़रूरत ही नहीं है। उसके बाद स्मार्ट स्विच, तो जब दोस्तों आप फ़ोन जो है अपने कान के पास लेके जाएगा आपका जो फ़ोन है वो आपके ईयर स्पीकर मोड पे रहेगा, लेकिन जब आप हाथ पे अपने फ़ोन को पकड़ के बात करोगे तो ऑटोमेटिक स्पीकर आपका ऑन हो जाएगा, ठीक है। तो ये इसके लिए सेटिंग है। उसके बाद स्मार्ट म्यूट, म्यूट करने के लिए दोस्तों मान लीजिए आपको कोई इनकमिंग कॉल आ रहा है, डायरेक्टली आप उसके ऊपर में अपना हाथ शो करके म्यूट कर सकते हैं। उसके बाद वेव टू हैंड्स फ्री, तो जब भी आपको इनकमिंग कॉल आ जाते हैं तो आप डायरेक्टली वेव करके इसको पिक कर सकते हैं इसकी मदद से, ठीक है। तो इनेबल डिसेबल का बटन वहीं पर है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं shake to turn off the flash light, यहाँ से आप वो भी कर सकते हैं। स्मार्ट रिमाइंडर, तो ये सब आपको मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों हम अभी भी सिर्फ जो है स्मार्ट मोशन के ही सेटिंग पे हैं। उसके बाद दोस्तों आते हैं स्मार्ट क्लिक पर। तो स्मार्ट क्लिक दोस्तों यहाँ पर क्या है, when the screen is off press and hold the volume button down to enable specified function. तो जब आपका फ़ोन लॉक स्क्रीन पे रहेगा तो आप सिंपली जो है अपने वॉल्यूम बटन डाउन को प्रेस करके रख दीजिए, आपका फ्लैश ऑन हो जाएगा। यदि आप ये सेटिंग को, ठीक है, यदि आप ये सेटिंग को ऑन करना चाहते हैं, मान लीजिए आप कोई किसी जगह पर है, ठीक है, और किसी को आप हाइडिंगली रिकॉर्ड करना चाहते हैं, तो आपको दोस्तों क्या करके जाना है, आपको ये ऑप्शन सेलेक्ट करके जाना है रिकॉर्ड ऑडियो को, और आप छुपके से जो है वॉल्यूम बटन डाउन को प्रेस करके रख दीजिए तो ऑटोमेटिक रिकॉर्डिंग चालू हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद कैमरा को ओपन कर सकते हैं, Facebook, तो वह सब आप यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आते हैं आपका easy touch option. Easy touch में दोस्तों आपको पता होगा क्या होता है, इसमें क्लिक करके ओपन कर सकते हैं और यहाँ पर आपको क्विक बॉल मिल जाएगा। यहाँ से आप डायरेक्टली व्हाट्सएप, Facebook, मैसेंजर, ठीक है, आप जो भी फंक्शंस वगैरह करना चाहते हो वो आप यहाँ से डायरेक्टली कर सकते हैं, ठीक है, क्विक बॉल। तो उसके बाद आते हैं फ्लैश नोटिफिकेशंस। इनकमिंग कॉल पे आप फ्लैश सेट कर सकते हैं, मैसेज रिमाइंडर के लिए आप सेट कर सकते हैं, इवेंट रिमाइंडर के लिए आप सेट कर सकते हैं फ्लैश नोटिफिकेशन। उसके बाद आपको मिल जाते हैं टास्क टाइमर, यहाँ से आप power off on schedule time set कर सकते हैं। और उसके बाद नीचे आ जाते हैं वन हैंडेड मोड, तो यहाँ पर दोस्तों आपको वन हैंडेड मोड का जो ऑप्शन है वो दिखाई देगा, ठीक है। Access one hundred, one handed keyboard using gesture, तो यहाँ पे आपको मिल जाते हैं वन हैंडेड का सर्विस, ठीक है। तो कंप्लीट हो जाते हैं हमारा यहाँ पर Shortcut Center Settings. तो बस दोस्तों इतना ही शॉर्टकट सेटिंग्स आपको मिल जाते हैं। इतना ही नहीं, बहुत सारे सेटिंग्स है वहाँ पर जो कि मैंने आपको शो करके बताए, ठीक है। आप अच्छे से जानना चाहते हैं और भी तो आप खुद एक बार यूज़ करके देखिए, पूरा आपको समझ में आ जाएगा। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को जाकर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.